How to fix unstable connection, please check your connection. तो दोस्तों यदि आप भी इन प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं अपने लाइन एप्लीकेशन में तो कैसे आप इसे सॉल्व कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम जो है हमें अपने लाइन एप्लीकेशन में तब आता है जब हमारा इंटरनेट कनेक्शन बहुत ही स्लो होता है, या फिर दोस्तों इंटरनेट कनेक्शन ऑफ होता है, या फिर दोस्तों और भी कुछ सारे रीजंस है जिसको सॉल्व करने के लिए कैसे करना है, क्या करना है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए दोस्तों। इस प्रॉब्लम को कैसे आप सोल्व करेंगे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, और साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों कुछ बेसिक सेटिंग्स आपको करना है। सबसे पहले आप अपना इंटरनेट कनेक्शन एक बार चेक कर लीजिएगा। यदि आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है तब आपको ये प्रॉब्लम आ सकता है, ठीक है। और दूसरा है आपको सेटिंग में जाके dual SIM and cellular network पे आपको जाना है, या फिर आपके मोबाइल में सिम मैनेजमेंट या फिर नेटवर्क पे आपको जाना है। उसके बाद में यदि आप दो सिम का इस्तेमाल कर रहे हैं तब आपको क्या करना है, अपना इंटरनेट कनेक्शन को एक बार स्विच कर लीजिएगा। सिम वन से ऑफ करके सिम टू में एक बार ऑन करके भी चेक कर लीजिएगा। कभी-कभी इंटरनेट कनेक्शन पोर होने की वजह से, एकदम स्लो होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आपको आ सकता है, ठीक है। थर्ड सॉल्यूशन है दोस्तों, आप अपना मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करके भी चेक कर सकते हैं। ये रहा बेसिक सेटिंग, लेकिन दोस्तों अभी मेजर सेटिंग जो बताऊंगा उससे आपका प्रॉब्लम परमानेंटली आपका सॉल्व हो जाएगा। वो आपको सेटिंग पे जाके एप्लीकेशन मैनेजमेंट में जाना है, या फिर आपके मोबाइल में इंस्टॉल्ड ऐप्स या फिर इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस या फिर एप्लीकेशन मैनेजर के नाम से शो होगा। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको ढूंढना है वो एप्लीकेशन जिस एप्लीकेशन पे आपको प्रॉब्लम आ रहा है। तो हमें आ रहा है लाइन एप्लीकेशन, तो लाइन एप्लीकेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे इसे आपको फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके एक बार फोर्स स्टॉप कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपको स्टोरेज यूसेज में जाना है और यहाँ पे क्लियर डाटा कर देना है। दोस्तों ध्यान रहे, ये करने के बाद आपका लाइन एप्लीकेशन लॉग आउट हो जाएगा, आपको दोबारा से लॉगिन करना है, ठीक है। तो ये आपको क्लियर कर देना है। क्लियर करने के बाद में आपको आना है एक बार डाटा यूसेज पे आपको आ जाना है और यहाँ पे नेटवर्क परमिशन पे जाके आपको यहाँ पे WiFi and mobile data select करना है, ठीक है। उसके बाद में आपको बैक आना है और यहाँ पे परमिशन पे जाके ये सारा परमिशन आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपका मोबाइल एक बार रीस्टार्ट कर लीजिएगा, रिबूट कर लीजिएगा। उसके बाद में आप लाइन एप्लीकेशन में जाके लॉगिन कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व होकर रहेगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.